मेरी रब से दुआ है सबको मिले छप्पन भोग। यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग? Subscribe के बटन को दबा कर लगा देना बाट। बिना टाइम लिए गाइस करते हैं स्टार्ट। तो गाइस आज हम कुछ अलग करने वाले हैं। तो आज की बारी आप सोच रहे होंगे कि मैं किस मैदान में खड़ा हूं और साथ ही में साथ मेरे लेफ्ट साइड में, सॉरी मेरे राइट साइड में कौन है, ये कौन सी पहाड़ी खड़ी की गई है। तो गाइस आपको बता दें कि ये बोन मिल है और साथ ही में साथ ये कैद कर कर रखा है इन इवोकर्स ने, ये वाले इवोकर्स ने। तो गाइस ये वाले इवोकर्स यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्पॉन होंगे और देखते हैं कि ये बोन मिल को बचा पाते हैं या नहीं बचा पाते। तो गाइस इनका मानना ये है कि ये बोन मिल से इनको कोई ताकतें मिल रही है या फिर ये बोन मिल से कोई जादू टोना बना रहे हैं और उसकी वजह से ये ताकतवर हो जाएंगे। तो गाइस इसलिए इन्होंने बोन मिल इकट्ठा करना शुरू किया है और साथ ही में साथ इनका जो स्केल्टन्स यहाँ पर राइट साइड में, अब मेरे यहाँ पर स्केल्टन्स आएंगे और स्केल्टन्स इनसे पंगा लेंगे कि मतलब हमारा बोन मील, बोन मील वापस कर दो, हमारे जो बुजुर्गों बुजुर्गों का बोन मील उन्होंने इकट्ठा कर कर रखा है यहाँ, वो वापस लेने के लिए आ रहे हैं। तो गाइस देखते हैं क्या होता है, इन दोनों में फाइट कैसे होती है। तो गाइस मैंने यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इवोकर इसकी सेफ्टी के लिए स्पॉन कर देते हैं। तो गाइस मैंने काफ़ी ज़्यादा इवोकर स्पॉन कर दिया है, बट मुझे ये डर है कि अपने ये जादू टूने से क्या इन स्केल्टन्स को अपने वश में ना कर ले। तो गाइस अगर इनमें वश में आ गए तो वो इनसे लड़ाई नहीं करेंगे, वो इनके साथ दोस्ती कर लेंगे क्योंकि वो इनके वश में हो जाएंगे। तो गाइस देखते क्या होता है क्या नहीं होता। तो गाइस करते हैं स्केल्टन को स्पॉन और देखते हैं क्या ये इनमें वश में आ जाते हैं या फिर वो इनसे लड़ते हैं। और गाइस ये तो काफ़ी ज़्यादा जलते हुए आ रहे हैं, इनकी शक्तियाँ इतनी ज़्यादा है कि ये इनको जला रहे हैं। तो इसका मतलब कि ये जलते हुए स्केल्टन यहाँ पर रहेंगे। तो गाइस थोड़ी बहुत शक्तियाँ इन स्केल्टन्स में भी है, इसी की वजह से इन्होंने यहाँ पर बारिश करवा दी है। और देखते गाइस ये बारिश से बच रहे हैं या नहीं बच रहे। तो गाइस मैं करता हूँ, अरे भाई ये तो इवोकर आ गया। तो गाइस मैं करता हूँ स्केल्टन को स्पॉन। तो गाइस आप देख सकते हैं अब ये नहीं जल रहे, इसका मतलब कि ये बारिश में बच जाएंगे। तो गाइस करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा स्केल्टन स्पॉन और देखते हैं क्या होता है। तो गाइस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर स्केल्टन्स और इवोकर के बीच दोस्ती हो चुकी है क्योंकि इवोकर्स ने स्केल्टन को अपने वश में कर लिया है। तो गाइस इसका मतलब कि इवोकर कभी हारेंगे नहीं। तो नहीं गाइस अब मुझे यहाँ पर वार्डन स्पॉन करना पड़ेगा क्योंकि अब तो फाइट इनके करवानी बनती है। तो गाइस मैंने यहाँ पर वार्डन को स्पॉन कर दिया है, देखते हैं क्या होता है। और गाइस मैंने यहाँ पर काफी ज्यादा वार्डन स्पॉन कर दिए हैं। तो गाइस इस वार्डन ने एक ऐसी शक्ति मारी है कि बारिश स्केल्टन की शक्ति फेल हो चुकी है। अब स्केल्टन यहाँ पर जलने लग चुके हैं। तो आधे स्केल्टन तो जलने से ही मर जाएंगे। तो अब मुझे लगता है कि इवोकर को हमारे वार्डन ऐसे ही मार देंगे। तो इसका मतलब कि हमारे वार्डन के पास काफी ज्यादा शक्ति है। तो गाइस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरी की पूरी तबाही चल रही है।
अभी तो ये मतलब स्टार्टिंग है, आगे आगे देखिए आप होता है क्या। आप कर दीजिए मेरे चैनल को लाइक और चैनल पर नहीं हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को जल्दी से जाकर लाइक कर दो। तो गाइस देख सकते हैं कि वार्डन हमारे यहाँ पर कहीं ना कहीं जाकर भागा भागी कर कर किसी ना किसी को मार रहे हैं। और गाइस आप देख सकते हैं कि सारे के सारे SKELETON शू मंतर हो चुके हैं, ज्यादा से ज्यादा SKELETON. तो इसका मतलब कोई ना कोई SKELETON बचा होगा और वो भी मरने वाले हैं भाई। सारे के सारे वार्डन किल से पड़े हैं, किसी ना किसी पर किल से पड़े हैं। तो गाइस, तो गाइस आप देख सकते हैं कितना बोन मिल यहाँ पर इकट्ठा हुआ है। तो गाइस इवोकर भी यही चाहते थे कि, कि सारा का सारा बोन मिल यहाँ पर इकट्ठा हो, बट गाइस वो, वो इवोकर अभी तक अपनी शक्ति को इस्तेमाल नहीं कर रहे। तो इसका मतलब ये मुझे यहाँ पर करना पड़ेगा एक आयरन गोलम को समन थोड़े बहुत, और देखते ही अपनी शक्ति का इस्तेमाल करते हैं या नहीं करते। तो गाइस अब मैं करने वाला हूँ यहाँ पर आयरन गोलम समन और देखते क्या होता है भाई। तो गाइस आप देख सकते हैं कि इनकी कैसे शक्तियां चालू होने लग चुकी है भाई। तो भाई मत रहे। और गाइस आप देख सकते हैं कि जो इवोकर मर रहे हैं उस वो हमें टोटम भी दे रहे हैं और साथ ही में साथ कुछ एमरल्ड भी दे रहे हैं। गाइस आप देख सकते हैं जमीन पर पड़े हैं भाई काफी ज्यादा टोटम और एमरल्ड। तो गाइस आप देख सकते हैं कितने ज्यादा टोटम यहाँ पर पड़े हैं और कितनी ज्यादा एक्सपी भी यहाँ पर पड़ी है। और गाइस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर काफी ज्यादा लोग मर रहे हैं, इवोकर मर रहे हैं, वार्डन तो अभी जिंदा है और सारे के सारे SKELETON ऐसे मर गए कि जैसे पता नहीं इनके ऊपर कौन सी बुरी शक्ति का साया पड़ गया हो। तो गाइस आप देख सकते हैं कि सारे के सारे इवोकर मर गए और वहां पर जो मैंने SKELETON स्पॉन किए थे वो सारे के सारे ही मर गए भाई। एक SKELETON बचा है और वो भी इवोकर्स को मार रहा है। और यहाँ पर लो भाई इसका भी SKELETON का राम नाम सत्य कर ओ भाई। तो गाइस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर काफी ज्यादा तबाही इन्होंने मचा दिया और काफी ज्यादा इन्होंने गंद यहाँ पर मचा रखा है और काफी ज्यादा परियां भी इन्होंने स्पॉन कर दिया है। अब इनको परियों को भी मारना पड़ेगा और इवोकर शांत हो गया भाई, डर गया। वार्डन को कुछ नहीं कहते, वार्डन से काफी ज्यादा डरते हैं, इसीलिए वो काफी ज्यादा बुरे तरीके से हार मानने पर जुट चुके हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर छोटी छोटी परियां जो इनकर इनके ऊपर अटैक कर रही है थोड़ी बहुत, वार्डन को कोई मार नहीं रहा वैसे तो मुझे नहीं लगता कि वार्डन को कोई मार पाएगा, हरा पाएगा। बट ये SKELETON VS EVOKER था और काफी ज्यादा मजा आया मेरे को। अगर आपको भी थोड़ा बहुत मजा आया तो गाइस लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। तो गाइस आप देख सकते हैं जो छोटी छोटी परियां हैं वो भी अभी अभी हवा में उड़ती हुई जा रही है और यहाँ पर जो टोटम बिखरे पड़े हैं वो बहुत ज्यादा अच्छे लग रहे हैं। इतने ज्यादा टोटम मैंने कभी जिंदगी में एक साथ नहीं देखे होंगे। तो गाइस आप देख सकते हैं मेरे हाथ में भी एक टोटम आ चुका है, टोटम ऑफ अनडाइंग। तो गाइस बहुत ज़्यादा बढ़िया यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टोटम बिखरे पड़े हैं और, और गाइस देखते ही देखते इन्होंने सारे के सारे इवोकर्स को मार डाला है। तो गाइस यहाँ पर जो परियां वगैरह जो स्पॉन उन्होंने की थी वो बच चुकी है, वो थोड़ी बहुत हवा में उड़ रही है, उनको भी मार देंगे। तो गाइस मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। मुझे तो काफी ज्यादा मजा आएगा, अगर आपको भी मजा आया तो गाइस लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और थैंक यू वीडियो देखने के लिए।